देखिए, आज हम पार्थिव दूरदर्शी की जो आवर्धन क्षमता है उसके लिए व्यंजक की स्थापना करेंगे। तो यहाँ शत प्रतिशत आपका जो खगोलीय दूरदर्शी है उसी की तरह है, लेकिन इसमें बीच में एक उत्तल लेंस लगा दिया जाता है जिसे हम प्रतिलोमक लेंस के नाम से जानते हैं। यहाँ लेंस सिर्फ इतना सा काम करता है कि देखिए, जो अभिदर्शक लेंस है उसके द्वारा जो प्रतिबिंब है वहाँ फोकस पर बनता है। फिर से सुनिए कि जो अभिदृश्यक लेंस है उसके द्वारा प्रतिबिंब हमारा फोकस पर बनता है, जिस तरह हमारा खगोली में बना था। अब ये जो ए डैश बी डैश है यहाँ अभिदृश्यक लेंस के लिए तो प्रतिबिंब का कार्य कर रहा है, लेकिन ये जो प्रतिलोमक लेंस है इसके लिए वस्तु का कार्य कर रहा है। अब जब ये वस्तु का कार्य कर रहा है तो इसका जो प्रतिबिंब इसने बनाया इसका उल्टा था, इसको सीधा कर दिया। हूबहू ए डैश बी डैश जितना बड़ा था उतना ही बड़ा है ये ए डबल डैश और बी डबल डैश। फिर से सुनिए इस महत्वपूर्ण बिंदु को कि ये प्रतिलोमक लेंस इस वस्तु का यानी ए डैश और बी डैश, क्योंकि ये अब इस प्रतिलोमक लेंस के लिए क्या है, वस्तु है, तो ये ए डैश बी डैश इस वस्तु का हूबहू ए डबल डैश और बी डबल डैश जितना इतना ही बड़ा प्रतिबिंब ये यहाँ पर बनाता है। तो यानी कि जो ए डैश और बी डैश है ये इक्वल रहेगा ए डबल डैश और बी डबल डैश के। यहाँ से एक बिंदु आप अच्छे से दिमाग में अपनी नोट कर लीजिए, ठीक है। अब फिर इसके द्वारा ये जो ए डबल डैश और बी डबल डैश है ये आपका प्रतिलोमक लेंस के लिए क्या था, ये प्रतिबिंब है। लेकिन जो नेत्रिका लेंस है उसके लिए फिर से वो वस्तु की तरह कार्य करेगा। और फिर अंत में जो आ, अंतिम प्रतिबिंब रहेगा वहाँ ए ट्रिपल डैश और बी ट्रिपल डैश पर बनेगा। तो यह है आपका अंतिम प्रतिबिंब, ठीक है। तो ये था आपका कुछ डायग्राम जिसको हमने समझाने का प्रयास किया। अब देखेंगे हम इसकी आवर्धन क्षमता। आवर्धन क्षमता को हम एम से प्रदर्शित करते हैं और जो अंतिम प्रतिबिंब द्वारा निर्मित दर्शन कोण होता है उसे हम बीटा से प्रदर्शित करते हैं, और जो वस्तु द्वारा निर्मित दर्शन कोण होता है उसे हम अल्फा से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। अब अल्फा और बीटा इसमें कहाँ पर बनेगा, तो देखिए गौर से समझिए कि ये जो बीटा है वहाँ क्या है, अंतिम प्रतिबिंब द्वारा निर्मित दर्शन कोण है। अब अंतिम प्रतिबिंब द्वारा निर्मित दर्शन कोण कौन सा, देखिए अंतिम प्रतिबिंब ये यहाँ है और ये इसकी जो रेखा है ये गई एक प्रकाश की किरण, इसको देखिए आप जो इसके प्रकाश केंद्र से होती हुई गई सीधी सी बात ये याद रखिए कि इसमें से एक किरण आपकी जो प्रकाश केंद्र से होती हुई गई और वहीं से जो एंगल बनेगा वहाँ क्या कहलाएगा, अंतिम प्रतिबिंब का दर्शन कोण। तो देखिए ये गई है लाइन, देखिए इस तरह जाती हुई जाती हुई ये ये इस तरह से होती हुई ई से गई, और ई क्या है, नेत्रिका लेंस का प्रकाश केंद्र है। तो यहाँ पर एक एंगल बना, देखिए एक दूसरी यहाँ से भी गई पर यहाँ प्रकाश केंद्र नहीं है, प्रकाश केंद्र यहाँ है, तो इसलिए जो एंगल बना है ये यहाँ पर बना है और इसका नाम हमने दे दिया है बीटा। उसी तरह आपका वस्तु के द्वारा निर्मित दर्शन कोण है, तो वस्तु द्वारा निर्मित दर्शन कोण कौन सा है आपका, वैसे तो यहाँ दर्शन कोण यहाँ पर बनता है, ठीक है, हर वीडियो में हम देख चुके हैं, लेकिन ये शीर्षाभिमुख के कारण ये एंगल इधर का भी आपका अल्फा बनेगा और हम त्रिभुज लेंगे जब यही लेंगे ए डैश बी डैश और ओ, तो इस तरह आपके अल्फा और बीटा जहाँ बने वहाँ दो त्रिभुजों का निर्माण हुआ है। देखिए पहला त्रिभुज है आपका ए डैश बी डैश और ओ, जो किसकी वजह से बना है, अल्फा की वजह से, और बीटा की वजह से जो बना है वो बता दीजिए, ये है आपका A double dash B double dash और E, A double dash B double dash और एक है ई। अब देखिए आवर्धन क्षमता के सूत्र के लिए हमें कुछ ज़्यादा याद रखने की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ हमें इतना सा याद रखना है कि जो अल्फा के द्वारा त्रिभुज बना है उसमें टेन अल्फा का मान निकाल लीजिए और बीटा के द्वारा जो त्रिभुज बना उसमें टेन बीटा का मान निकाल लीजिए। और आपको पता है कि हम ये किस लिए कहते हैं, क्योंकि ये वस्तु जो है बहुत छोटी है और जब छोटी वस्तु है तो इनके द्वारा जो निर्मित दर्शन कोण है वह भी बहुत छोटे होंगे। अब जब छोटा दर्शन कोण है, छोटी वस्तु है, तो छोटे दर्शन कोण बने, तो इसलिए यहाँ पर जो एंगल है वो अल्फा और बीटा ये दर्शन कोण ही है, ये भी बहुत छोटे रहेंगे। तो यहाँ पर हम लिख देंगे कि चूंकि अल्फा और बीटा के मान बहुत कम है, इसलिए आपका जो टेन अल्फा है, अल्फा है इसकी जगह पर आ जाएगा टेन अल्फा और बीटा की जगह पर आ जाएगा टेन बीटा। तो यहाँ पर मान रख दीजिए एम इक्वल बीटा बन गया आपका टेन बीटा और बटा टेन अल्फा। अब आप टेन बीटा और टेन अल्फा का मान रख दीजिए, तो टेन बीटा का जो मान है वहाँ होगा लंब बटा आधार, तो टेन बीटा यहाँ पर है ये, तो लंब कितना है इसका A double dash B double dash, आधार है ई बी डबल डैश, तो रख दीजिए एम इक्वल लंब बोलिए उसका A double dash B double dash बटा आधार बी डबल डैश ई बटा अल्फा का मान बोलिए, तो अल्फा का जो मान बनेगा आपका बनेगा ओ ए ए डैश और बी डैश और बटे में आ जाएगा आपका ओ बी डैश। ठीक है, अब देखिए आगे, जब हम जानते ही हैं ये बात कि किसी भी अनुपात के बटे में अनुपात यानी बटे के बटे में बटा रहेगा, तो उसको जब हम गुने के रूप में बदलेंगे तो ये जो उसका जो भाग है ऊपर का नीचे और नीचे का ऊपर आ जाएगा। तो ये ऊपर आ गया और ये नीचे रह गया। और अभी आपको यदि याद रहा हो तो मैंने बताया था कि ये जो उत्तल लेंस है यानी कि प्रतिलोमक लेंस है, इसका सिर्फ इतना सा काम है कि ये ये जो ए डैश बी डैश इसके लिए वस्तु थी, इस वस्तु का हूबहू प्रतिबिंब यानी कि ए डबल डैश और बी डबल डैश बनाएगा, लेकिन ये उल्टा था तो इसको किसने क्या कर दिया था, सीधा कर दिया था। तो यानी कि ये जो ए डैश बी डैश है ये इसके बराबर है। लेकिन आप एक बात अच्छे से जानते होंगे कि जो हमारा प्रकाश केंद्र है उससे सभी दूरियों को मापी जाती है, तो प्रकाश केंद्र से नीचे की तरफ जो दूरी है वो ऋणात्मक रहेगी, ऊपर की तरफ जो दूरी रहेगी वो धनात्मक रहेगी। इस कारण से ये जो ए डबल डैश और बी डबल डैश है ये धनात्मक है। अब जब हम इसका मान ए डैश बी डैश बनाएंगे तो ये क्या बन जाएगा, ऋणात्मक बन जाएगा। तो यहाँ पर लिख दीजिए बस, तो ये आपका चुकी करके लिख देना, चुकी A double dash B double dash बराबर तो है ए डैश बी डैश के पर, लेकिन क्या हो जाएगा माइनस। अब इस मान को बदल दीजिए बस, तो ये बन गया आपका ए डबल डैश, इस मान को बदल दीजिए तो ये बन जाएगा आपका ए डैश बी डैश पर कैसा हो जाएगा माइनस में, और B double dash E into O B dash बटा ए डैश बी डैश। तो ये ए डैश बी डैश से A dash B dash cancel, बचा क्या है माइनस का बन गया ये ओ बी डैश और बटे में बी डबल डैश ई। अब इनका मान आप चिन्ह परिपाटी से यहाँ से रख दीजिए। सबसे पहले देखिए O B dash, O B dash क्या है, यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है वो प्रतिबिंब भले ही है, पर याद रहा होगा आपको कि ये जब वस्तु अनंत पे हो यानी बहुत दूर है तो इसको हम अनंत पर ही मानेंगे, तो अनंत पर है तो ये फोकस पर इसका प्रतिबिंब बनेगा, यानी कि ये जो ओ बी डैश है इसकी दूरी क्या कहलाएगी आपकी, फोकस दूरी एफ ओ। और नेत्रिका लेंस के हिसाब से ये क्या है, ओ ई बी डबल डैश, ये वस्तु है इसलिए वस्तु की दूरी। तो रख दीजिए इसका मान चिन्ह परिपाटी से, चिन्ह परिपाटी से, तो ये ओ बी डैश इक्वल बन गया आपका फोकस यानी एफ ओ, और यहाँ फोकस दूरी भी लिख सकते हैं हिंदी में। और एक और है B double dash E equal क्या बनेगा, ई इक्वल बन जाएगा यू ई, पर ये ऋण रहेगा क्योंकि ये बाई तरफ है। अब बताइए A M equal O B, ये माइनस है, इसका जो मान है वहाँ प्लस का भले ही है, और ये बी डबल डैश ई ये बन गया यू ई कैंसिल, तो आवर्धन क्षमता आपकी निकली एफ ओ बटे यू ई।
ये आपकी क्या निकल गई है, आवर्धन क्षमता है। और आपकी दो स्थिति इसमें रहती है कि जब अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बने, और दूसरी रहती है आपकी कि जब प्रतिबिंब अनंत पर बने। तो अब हम उनका पहली स्थिति को देखते हैं। तो ये लाइन लिख लिया आप हमने कि जब प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बने, तो जब अंतिम प्रतिबिंब देखिए ये ये बनेगा स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर, तो यहाँ पर जो प्रतिबिंब है अंतिम प्रतिबिंब देखिए v, और v का जो मान बन जाएगा वो बन जाएगा d। ध्यान से समझिएगा, जब अंतिम प्रतिबिंब या प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बनेगा तो यानी v का मान हो जाएगा d। ठीक है, अब उस कंडीशन में ये किस कंडीशन में अंतिम प्रतिबिंब बन रहा है, नेत्रिका लेंस की वजह से। तो नेत्रिका लेंस की ही वस्तु की दूरी रहेगी और नेत्रिका लेंस की ही फोकस दूरी रहेगी। तो लिख दीजिए इसको भी, तो ये आपका v equal तो बन गया है d। ठीक है, अब ये रहेगा ऋण क्योंकि इस तरफ बन रहा है वो भी प्रतिबिंब भी, और f जो आपका है फोकस दूरी यहाँ आपकी बन जाएगी एफ ई क्योंकि ये भी नेत्रिका की ही है, और इसी तरह यू आपका बन जाएगा यू ई, लेकिन ये भी क्या रहेगा आपका ऋण रहेगा, और ये फोकस दूरी धन रहेगी। देखिए ये प्लस रहेगा, यू ई ऋण हो जाएगा, और एक और ये जो स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी ये भी ऋण रहेगी। अब लिख लीजिए आप लेंस सूत्र से, और इसमें मान रख दिए, बस सिंपल है, वन बटा एफ इक्वल वन बटा वी माइनस वन बटा यू. अब यहाँ पर रख दीजिए वन बटा एफ है जो वन बटा एफ ई हो गया, और बराबर वी का जो मान है वो हो गया वन बटा माइनस डी, और ये हो जाएगा आपका वन बटा माइनस का एक और है, देखिए ये सूत्र में भी और यहाँ पर भी है, इसलिए ये माइनस माइनस कैंसिल हो गया है। अब देखिए यहाँ पर ये वन बटा यू ई है, हमारा जो आवर्धन क्षमता का सूत्र निकला है ये है एफ ओ बटा यू ई, तो यानी कि हमको इसकी जगह पर एफ ओ लाना है वन की जगह पर, तो किसका गुना करना चाहिए सारे पूरे समीकरण में एफ ओ का, तो यहाँ पर हम इसे गुना को भी कर लेते हैं। अब देखिए तो क्या लिखेंगे, एफ ओ से गुना करने पर, तो जैसे ही एफ ओ से गुना करेंगे तो ये बन जाएगा आपका एफ ओ बटा एफ ई। यहाँ पर बोलिए एफ ओ बटा माइनस डी, इसी तरह यहाँ पर एफ ओ बटा यू ई, और एफ ओ बटा यू ई का जो मान है ये यहाँ पर है, इसलिए अकेला रखेंगे और फिर इसकी जगह पर हम एम लिख देंगे। तो इसे अकेला यहाँ पर रख दीजिए, एफ ओ बटे यू ई बराबर ये भाग इधर आया उठकर, तो ये रह गया आपका एफ ओ बटे एफ ई, और ये प्लस का हो गया है एफ ओ बटे डी प्लस का हो गया।
अब यदि मैंने पिछले वीडियो में बताया था यहाँ पर ये जो यदि एफ ई है यहाँ एफ ओ के बटे में है, यदि हम इसे अलग लिखना चाहें तो इस तरह से लिख सकते हैं कि एक बटा एफ ई और ब्रैकेट में अंदर लिख दो एफ ओ, इसका मतलब यही है, या फिर इसको गुना में लिख दो, बात बराबर यही है, तो कोई फ़र्क थोड़ी होगा। एक का गुना इसमें करेंगे तो वही का वही आएगा, तो इसी तरह इसमें भी कर दीजिए। तो देखिए इसकी जगह पर तो हम क्या कर देंगे एम, इसकी जगह पर तो हो गया ये एम, इसकी जगह पर वन बटा एफ ई और ब्रैकेट के अंदर बचा है F O plus F O बटे डी। आगे तो इसी में से आप कॉमन निकाल लीजिए एफ ओ को, तो एफ ओ बटे एफ ई इक्वल क्या बन गया है ब्रैकेट में वन प्लस वन बटा डी। ये क्या है आपकी, यही स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी के लिए आवर्धन क्षमता का सूत्र है। किसका, खगोली सॉरी पार्थिव दूरदर्शी का, क्योंकि ये पार्थिव दूरदर्शी है। अब जब प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, अनंत पर बने, तो ये तो आपका एक ही लाइन का है। तो जब प्रतिबिंब अनंत पर बनता है तो जो वस्तु है वहाँ फोकस पर रखी होती है। जब वस्तु फोकस पर होगी तो प्रतिबिंब अनंत पर बनेगा, तो यानी कि इस वस्तु यू ई की जगह पर आ जाएगा एफ ई, क्योंकि अंतिम प्रतिबिंब नेत्रिका के द्वारा बन रहा है। तो लिख दीजिए स्थिति सेकेंड, जब प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, अनंत पर बने। तो जब अंतिम प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, अनंत पर बनेगा, तो ये जो वस्तु है ये कहाँ रखी जाएगी, फोकस पर। तो यानी कि ये यू यू ई का मान बन जाएगा एफ ई, और यहाँ मान इसमें रख दीजिए जो आवर्धन क्षमता का निकाला था हमने पार्थिव का पहले। तो ये एम इक्वल एफ ओ बटे एफ ओ बटे यू ई की जगह पर आ गया आपका एफ ई। यही क्या है आपका अंतिम प्रतिबिंब जब कहाँ बनेगा, अनंत पर बनेगा। तो खगोलीय दूरदर्शी की तरह पार्थिव दूरदर्शी भी है। सिंपल सी बात है, देखिए संयुक्त सूक्ष्मदर्शी पढ़ा हमने, सरल पढ़ा, फिर इस खगोली पढ़ा, फिर पार्थिव पढ़ रहे हैं। इन सभी में एक चीज़ कॉमन है कि सभी में हमने आवर्धन क्षमता बीटा अपान अल्फा लिया, फिर अल्फा और बीटा के मान बहुत कम इसलिए होते हैं क्योंकि वस्तु बहुत छोटी, इसलिए तो हम इनका प्रयोग करते हैं। तो इस जब बहुत छोटी है तो इनके जो दर्शन कोण है वो भी छोटे बने, तो हमने टेन बीटा और टेन अल्फा इनकी जगह पे लिख दिया। और पहचाना खाली बस आपको हर चित्र में पहचान करना है कि टेन अल्फा कहाँ है, टेन बीटा कहाँ है, और लंबो बटा आधार के हिसाब से इन सभी मानों को लिख दिया। और लिखने के बाद में फिर अंत में चिन्ह परि जो कट रहे हैं उनको काट दिया, चिन्ह परिपाटी से हमारा ये आवर्धन क्षमता निकल जाएगी। और हर सवाल में हमने दो कंडीशन बन लगाई कि स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी और पर प्रतिबिंब बने और अनंत पर बने। तो ध्यान दीजिएगा कि स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बनेगा तो वहाँ प्रतिबिंब यानी वी, उसका मान हमेशा डी हर जगह हमने बनाया। और अनंत पर जब बनी तो जब हमने वस्तु को कहाँ रखा, फोकस पर, तो यानी कि यू का जो मान है वहाँ एफ ई रखा। पर ये हर सवाल में बदल, बदलता रहा कि ये अभिदृश्यक की वजह से बनेगा तो यहाँ यू ओ आ जाएगा और एफ ओ आ जाएगा, पर नेत्रिका की वजह से बनेगा तो यू ई और एफ ई। तो आप इन सभी वीडियो में को कॉमन तरीके से एक अच्छे से समझने का प्रयास करिएगा, कंफ्यूज होने की कोई आवश्यकता नहीं है। अब आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर भी कोई समस्या होती है मैं एक वीडियो इन सभी का कॉमन बनाऊंगा जिसमें एक ही वीडियो में इनका डायरेक्ट ही आवर्धन क्षमता के लिए सूत्र की स्थापना हम करना सीख लेंगे। वो वीडियो भी जल्दी ही अपलोड कर दिया जाएगा, आप इन्हें अच्छे से नोट अपनी कॉपी में कर लीजिए।